हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? आज बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी रेसिपी आप लोगों के बीच शेयर करूंगी। यह खाने में इतना टेस्टी है कि रसमलाई रसगुल्ला छोड़ इसे ही आप खाएंगे। और सबसे ख़ास बात यह है कि यह बहुत ही सस्ते में बहुत ज़्यादा बना के तैयार हो जाती है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को देख लेते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए इस हेल्दी रेसिपी को बनाना देख लेते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पर कढ़ाई रख लेंगे। फ्रेंड्स, इसको बनाने के लिए आप कोशिश करें कि चौड़े मुंह का बर्तन यूज करें। तो यहाँ हम दो कप दूध ऐड कर देंगे और ये जो दूध है फुल क्रीम हमने लिया है। आप कोशिश करें कि फुल क्रीम ही दूध लें, जिससे हमारी रेसिपी बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होती है। तो हाई फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे और ये देखिए बहुत अच्छा उबाल आ गया इसमें। तो एक से दो मिनट इसको पकाने के बाद अब हम फ्लेम को एकदम लो करके और नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ हमने ले लिया है आधा कप दूध, ये पहले से गर्म किया हुआ दूध है जो ठंडा हो चुका है। तो अब हमने लिया है यहाँ मैंगो custard पाउडर, इसको टू टेबल स्पून हम यहाँ ऐड कर देंगे आधे लीटर दूध के लिए। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो आप इसमें लम्स देख रहे हैं ना, ये पूरी अच्छी तरह से ख़त्म हो जाना चाहिए। तो इसको अच्छे से स्टर करेंगे, ये देखिए कुछ इस तरीके से। और ये देखिए एकदम अच्छे से अब ये मिक्स हो गया। तो अब चलते हैं गैस की तरफ और एकदम लो फ्लेम पर दूध को हमने रखा है। तो इसमें थोड़ा-थोड़ा ये custard वाला हम मिल्क डालेंगे और स्टर करते जाएंगे। ऐसा नहीं करेंगे तो दूध हमारा गर्म है और इसमें गांठें पड़ जाएंगी। तो कंटिन्यू स्टर करते हुए पकाएंगे और इसमें अब स्वादानुसार हम चीनी ऐड कर देंगे। तो चीनी मैंने यहाँ आधा कप ले लिया है, आप अपने हिसाब से जितना मीठा खाते हैं उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए हाई फ्लेम पर मैंने इसको पकाया है, ये इसमें उबाल अच्छा आ गया है। और अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसको पाँच मिनट तक पका लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, अब इसकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी हो गई है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाएगा। क्योंकि इससे ज़्यादा पकाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा थिक फॉर्म में आ जाएगा ठंडा होने के बाद। तो अब हम फटाफट नेक्स्ट प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने आधा कप कॉर्नफ्लोर ले लिया है, आप चाहें तो इसके जगह अरारोट भी ले सकते हैं। तो अब एक पैन लेंगे और इसमें इसको पूरा डाल देंगे। तो इसको आप चाहें तो बाउल में भी ये काम कर सकते हैं। तो उसी कप से अब यहाँ हम पानी ऐड कर देंगे। तो आधा कप कॉर्नफ्लोर के लिए हम यहाँ डेढ़ कप पानी ऐड करेंगे। पहले एक कप ऐड कर दिया और ये आधा कप पानी है, ये पूरा भरा हुआ पानी नहीं है।
इसको भी इसमें डाल देंगे और अच्छे से स्टर करेंगे क्योंकि बहुत जल्दी ये नीचे बैठ जाता है और इसमें अब थोड़ा सा हम फ़ूड कलर ऐड कर देंगे। फ़ूड कलर ऐड करना पूरी तरह ऑप्शनल है। अगर जो आपको नहीं कलर ऐड करना है तो आप प्लेन भी बना सकते हैं, लेकिन अगर जो आप कलर डालना चाहते हैं तो जो आपको पसंद हो वही कलर आप इसमें यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पिंक कलर का यूज किया है। तो इसको भी अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ एक चम्मच चीनी ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर हम चलते हैं गैस की तरफ। तो अब मैंने पैन को गैस पे चढ़ा लिया है और फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और इसको कंटिन्यू स्टर करते रहना है क्योंकि बहुत जल्दी ये नीचे से इस तरीके से जमने लगता है। तो जहाँ भी आप थोड़ा सा स्टर करना रोकेंगे वहाँ बहुत जल्दी ये ठीक हो जाएगा। तो इसको कंटिन्यू स्टर करते हुए पकाना है, नहीं तो बहुत जल्दी ये नीचे से पकड़ लेगा। और इसको कब तक पकाना है फ्रेंड्स, जब तक ये पूरी तरह थिक फॉर्म में नहीं आ जाए तब तक हमें इसे पकाना है, ऐसे स्टर करते हुए एकदम लो टू मीडियम फ्लेम पर। और ये देखिए अब थिक फॉर्म में आ गया है, तो इसे ट्रांसपेरेंट होने तक हम इसको पका लेंगे। अभी आप देख पा रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी और अब यहाँ देखिए ये पूरी तरह ट्रांसपेरेंट हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और फ्रेंड्स यहाँ मैं एक बात और बता देती हूँ कि ये अगर जो गर्म गर्म डालेंगे तो सेब बहुत लंबा बन के तैयार होगा। तो अब हमने ले लिया है ये सेब मेकर मशीन और इसको थोड़ा सा तेल से ग्रीस कर देंगे और ये जो कॉर्नफ्लोर का पेस्ट बनाया है इसको डाल देंगे। फ्रेंड्स ये थोड़ा सा ज़्यादा ठंडा नहीं है, थोड़ा ही गर्म है और इससे जो सेब बनेगा वो छोटा-छोटा बनेगा। अगर जो आप गर्म गर्म डाल के बनाएंगे तो थोड़ा सा लंबा सेब बनेगा। तो मैंने यहाँ छोटा बनाया है इसलिए ठंडा कर लिया था। तो अगर जो आपको लंबा बनाना है तो गर्म गर्म डाल के ही ऐसे ठंडे पानी में आप इसको बना लीजिएगा। और अब हम ले लेते हैं custard, ये मिल्क को। तो इसको देखिए इसमें लम्स पड़ गए हैं तो इसको हम तोड़ लेंगे। और इसके लिए हमने यहाँ बीटर का यूज किया है जिसको अच्छे से फेंटते हुए इसको लम्स फ्री बना लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से इसकी कंसिस्टेंसी देख पा रहे हैं कि एकदम ये अच्छे से एकदम मिल्क के सिल्क जैसे हो गया है। और यहाँ मैंने ले लिया है एक ख़ास चीज़, इससे बहुत ही टेस्टी ये हमारी रेसिपी बनके तैयार होती है। तो ये मैंने बड़े साइज़ वाला साबूदाना लिया था जिसको पानी में भिगो के दो घंटे तक और थोड़ा सा फूड कलर डाल के इसको अच्छे से कलर कर दिया था। आपको जो फूड कलर पसंद हो वो ले सकते हैं। और पानी मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया था, उस पर एक छन्नी रख के और इसको रख दिया जिससे बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब इसमें ऐड कर देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया दिखता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप चाहें तो यहाँ जेली का भी यूज कर सकते हैं। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। ये मटर जैसे हरे में पीला दिखता है, बहुत ही प्यारा लगता है।
तो अब जो हम ये सेब बना के रखे हैं कॉर्नफ्लोर का, ये देखिए कितना प्यारा दिख रहा है। तो अब इसे भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, आप देख पा रहे हैं कि ये छोटे साइज़ का, जैसे सेवई होती है छोटी वाली, उस साइज़ का मैंने बनाया है। और मैंने आपको पहले बताया था कि अगर जो बड़ा करना है तो आप गर्म ही जो इसका पेस्ट बनाए हैं उसको सेव मशीन में डाल के और लंबे लंबे सेब को बना सकते हैं। तो अब हम इसे डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। फ्रेंड्स, खाने में इतना टेस्टी है, उंगलियाँ चाट के खाएँगे। तो अब हम इसे सर्व करते हैं और ये देखिए बहुत ही डिलीशियस ये हमारी रेसिपी बहुत सस्ते में बनके तैयार होती है। आप चाहें तो इसे छोटी मोटी पार्टी पे भी बना सकते हैं, मेहमान बहुत खुश हो जाएंगे इसे खा के। ये देखिए बहुत ही लाजवाब है। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आने वाली ऐसे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो फ्रेंड्स, अगर जो पसंद आई हो तो फ्रेंड्स और रिलेशन में ज़रूर शेयर करिएगा। Thank you for watching. जय श्री हरि। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी हेल्दी, टेस्टी और न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।